प्यारे बच्चों, आज के क्लास में हम बात करने वाले हैं probability यानी कि प्रायिकता से जुड़ा हुआ वो सारे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में पूछा गया है या पूछा जाता है, और इसका हर एक टाइप सबको पता है कि probability से सिक्का वाला क्वेश्चन बनता है, पासा वाला, ताश वाला, गेंद वाला, ये हर एक टाइप का क्लास की बात आज हम एक ही वीडियो में करने वाले हैं। हर एक टाइप के कंसेप्ट एक ही वीडियो में देने वाले हैं, अतः अंत तक का बने रहेंगे। लेकिन ये सारे चीज समझने के लिए, टाइप बाई टाइप समझने के लिए सबसे पहले थोड़ा सा एक सेकंड का समय हम लेते हैं। probability आखिर ये होता क्या है? तो किसी कार्य को होने या ना होने को ही तो हम probability कहते हैं, संभावना कहते हैं। जैसे मान लो आज नहीं कहते हो क्या कि आज वर्षा होने का 100% चांस है, 50% चांस है, 20% चांस है। 20% मतलब 1/5 होने की चांस है, 2/4 होने की चांस है, यही तो probability है। यानी probability अगर निकालना होता है तो बहुत सिंपल सा बात होती है, जो चाहिए होता है ना, जो आपका फेवरेबल होता है ना, उसकी संख्या को ऊपर लिखते हैं और टोटल संभावना को हम नीचे लिखते हैं। यही होता है probability. निकालना बहुत आसान है, लेकिन टाइप बाय टाइप समझने के लिए सबसे पहले शुरुआत भैया हम करेंगे सिक्का से। क्लियर है? अगर सिक्का के भैया हम बात करें तो ध्यान देना, अगर हम एक सिक्का को, एक सिक्का को ध्यान से समझना, यहां पे हम सिक्का लिख दिए, अगर एक सिक्का को आप उछालते हो तो सिक्का देखा है ना, सिक्का में एक तरफ हेड होता है और दूसरी तरफ टेल होता है। तो अगर एक सिक्का को उछालोगे तो या तो हेड आएगा या टेल आएगा। कुल संभावना कितना होगा आने का? दो। क्लियर है? यानी एक सिक्का को उछालते हो तो कुल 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 संभावना कितना आएगा? दो, या दो के पावर एक भी कर सकते हो। वो कौन कौन होगा अगर आपसे पूछूं दोस्त तो तुम कहोगे या तो हेड आएगा या भैया टेल आएगा। क्लियर है? टोटल घटना कितना होगा? दो होगा। अगर इसी प्रकार से दो सिक्का को तुम फेंकते हो, दो सिक्का को उछालते हो, तब कितना आएगा? तो कहना कि दो सिक्का को उछालोगे तो दो के पावर दो। क्यों दो के पावर दो कर रहे हैं? क्योंकि सिक्का में दो ही फलक होता है, हेड और टेल, है ना। तो ये फलक दो होता है तो दो को नीचे और दो बार फेंका तो दो को पावर डाल दिए। वो कौन कौन होता है आपसे बोले तो क्या कहोगे? या तो भैया दोनों पे हेड आ जाएगा, या भैया एक पर हेड, पहले वाला पर हेड दूसरे वाला पर टेल आ जाएगा, या पहले वाला पर टेल दूसरे वाला पर हेड आ जाएगा, या दोनों पे टेल आ जाएगा। बात आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा है? एक दो तीन चार, यही चार घटना होने की संभावना होगा, टोटल चार होगा। और भैया अगर कहें कि तीन सिक्का को उछाला जाए, के सिक्का को, तीन सिक्का को फेंका जाए, तब कितना घटना टोटल हो सकता है? तो कहोगे फलक दो होता है, नहीं हेड या टेल दो ही पहलू होता है एक सिक्का का, तो दो के पावर क्या डाल दोगे? तीन, यानी कितना हो जाएगा? आठ। क्या बता सकता है वो आठ टोटल घटना जो होगा वो कौन कौन होने की संभावना होगा? तो याद रखना, या तो तीनों पे भैया हेड आ जाए, पहला संभावना बनेगा, क्लियर है, या फिर है ना दो पर हेड आ जाए और इसको पर टेल आ जाए, या फिर है ना इस पर भी हेड और इस पर टेल और इस पर हेड आ जाए, ठीक है, ये वाला हेड में बदल जाए, या फिर दोनों पर एक पर हेड और दोनों पर क्या आ जाए, टेल आ जाए। लिखने की आवश्यकता नहीं है, समझना है बस, कुछ भी नहीं, ठीक है। उसके बाद या तो तीनों पर टेल आ जाए, फिर इसी ढंग से है ना दो पर हेड टेल और एक पर हेड आ जाए, या फिर ये कहें कि इस पर टेल इस पर हेड इस पर टेल, क्लियर है, या फिर हम कहें भैया कि एक पर टेल और दो पर क्या आ जाए, हेड आ जाए। यही टोटल गिन लो कि संभावना हो।
तो कहोगे टोटल एक दो, तो कहोगे टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कुल कितना घटना हो सकता है आठ। इसी ढंग से आगे की ओर बढ़ जाओगे कि अगर चार सिक्का को एक बार उछालोगे तो टोटल ऐसा घटना के गो होगा, तो कहोगे दो के पावर चार हो जाएगा, यानी दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह घटना हो जाएगा। ये इसी प्रकार से आगे की ओर निकालना होगा तो तुम निकाल लोगे, ठीक है। ये तो थोड़ा सा मैंने आपको थ्योरी बताया जिसकी यूज करोगे तुम बनाने में। अब पहला क्वेश्चन को देखो क्या कहता है, चार सिक्के को एक साथ उछाला गया, के सिक्का भैया, तो कहोगे चार सिक्कों को एक साथ उछाला गया है तो प्रतिदर्श समष्टि यानी यही वाला कुल, यही कुल आउटकम यानी टोटल घटना की संभावना क्या होगा। तो चार बार उछाला है सिक्का को, सिक्का में दो पहलू होता है हेड या टेल, इसको चार बार उछाला है तो पावर चार कर दो, आपका आंसर आ जाएगा, यानी दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, आपका उत्तर कौन हो जाएगा दो सोलह, यानी कि दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। ये वाला था क्वेश्चन, क्लियर है, आई बात समझ में। अगला क्वेश्चन यहां पर देखिए ए वाला, ये कहता है कि एक सिक्का को उछाल में टेल आने की probability क्या होगा। जब एक सिक्का को तुम उछालते हो, एक सिक्का, एक सिक्का को, तो या तो हेड आएगा या क्या आएगा भैया, टेल आएगा, यही दो चीज आ सकता है। लेकिन हमसे पूछा क्या गया है, जो पूछा जाता है उसको ऊपर और कुल को नीचे डालते हैं। तो हमसे पूछता है टेल आने की probability क्या होगा, तो भैया टेल के बार आ रहा है तो कहोगे एक बार, तो लिख देंगे ऊपर में एक। टोटल घटना एक एक दो है तो एक बट्टा टू, यही मेरा प्रश्न का उत्तर हो जाएगा एक बट्टा टू। अब कहता है यहाँ पे हेड आने की, हेड आने की, तो भैया हेड भी एक बार आ रहा था तो ऊपर लिखते एक, और टोटल घटना एक का एक दो, बस एक बट्टा टू हो जाता। आ रही है बात समझ में, नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, आगे देखिएगा क्लियर हो जाएगा। अब ये क्वेश्चन कहता है कि जब दो मुद्राओं को फेंका जाता है, दो सिक्का को फेंका जाता है, और जब दो सिक्का को फेंका जाएगा तो तुम कहोगे टोटल घटना कितना होगा, दो के पावर दो यानी कि चार हो जाएगा। वो कौन कौन होगा पहले लिख के समझा दूं, या तो दोनों पर भैया हेड आ जाए, या फिर एक पर हेड, पहला पर हेड दूसरा पर टेल, या फिर पहला पर टेल दूसरा पर हेड, या फिर आपको आ जाए दोनों पर टेल। यही चार घटना होगा, एक दो तीन चार, टोटल घटना कितना होगा चार। अब ये कहता है दो सिरे पाने की संभावना कितनी हो सकती है, दो सिरे, दो सिरे यानी कि दो हेड, दो हेड आने की probability आपसे पूछ रहा है, दो हेड, ठीक है। तो दो हेड इस पर है सिर्फ, देखो तो, है ना, इसके अलावा किसी पर है नहीं है, यानी आपको चाहिए वो ऊपर क्या चाहिए, ये वाला दोनों को दोनों हेड होने वाला चाहिए, तो कहोगे एक ही संभव है। टोटल घटना नीचे एक दो तीन चार है तो चार को नीचे डालोगे यानी एक बट्टा चार, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आगे देखते हैं इस क्वेश्चन को, कहता है कि तीन सिक्का, अब तीन सिक्का को फेंका जा रहा है भैया, तीन सिक्का को फेंका जा रहा है तो कुल घटना कितना होगा, दो के पावर तीन यानी कि आठ होगा। ये आठों कौन कौन होगा क्या आप बता सकते हो, तो फिर से लिख के समझाता हूं इसको, है ना। आठों घटना होगा, या तो तीनों पर भैया हेड आ जाए, इसको दो तीन बार लिख लेना दिमाग में बढ़ जाएगा, है ना, तीनों पर हेड आ जाए, या फिर भैया एक पर हेड, है ना, दो पर हेड एक पर टेल आ जाए, या फिर इसको बदल दो तो हो जाएगा एक हेड टेल हेड ये आ जाए, या दोनों पर टेल आ जाए, है ना, ये दोनों पर क्या आ जाए, अंतिम दोनों पर टेल आ जाए, ये चार घटना हो गया। उसके बाद या तो तीनों पर टेल आ जाए, तीनों पर टेल आ जाए, क्लियर है भाई।
उसके बाद या तो कहे कि पहला पर टेल और इसको पर हेड, इसको पर टेल, या फिर यहाँ पे कहे ये टेल, ये टेल और ये हेड, या फिर ये दोनों पर हेड। इस प्रकार से टोटल यही आठ घटना होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ घटना होगा टोटल। खैर ये तो लिखने की आवश्यकता हमको नहीं था बनाने में, हम लेकिन फिर भी लिख के समझा रहे हैं। कहता है तीन सिक्कों को एक साथ फेंका जाता है तो प्रत्येक सिक्के का एक ही पहलू ऊपर आने की संभावना क्या होगा, एक ही पहलू, यानी तीनों के तीनों के ऊपर हेड आवे या तीनों के तीनों के ऊपर टेल आवे। तो तीनों के तीनों के ऊपर हेड देखो एक ही पहलू आ रहा है, एगो यहाँ पे इस पे हेड टेल हेड टेल है ना, नहीं आ रहा है। यहाँ पर देखो तीनों के तीनों पर टेल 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 आ रहा है, इसके अलावा कहीं पे आ रहा है नहीं आ रहा है। यानी कि जो पूछा जा रहा है कि ऊपर एक ही तरह का चीज आना चाहिए, एक ही पहलू आना चाहिए, वो क्या मिलेगा दो। तो जो चाहिए जो फेवरेट उसको कहां लिखोगे ऊपर। टोटल घटना कितना होगा आठ, यानी आपका आंसर होगा एक बट्टा चार, इसकी probability होगा एक बट्टा चार, यानी कि पहला ऑप्शन आपका क्या होगा सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्लास में, यहाँ पे अगले क्वेश्चन में यहाँ पे पचमा कहता है एक लड़का तीन सिक्के को उछालता है, जो ही तीन सिक्के उछालेगा तो गौर करना, हम फिर से लिख देते हैं, या तो तीनों पर हेड आएगा या पहला पर हेड इस पर हेड इस पर टेल आ जाएगा, या फिर पहला पर हेड इस पर टेल इस पर हेड आ जाएगा, या फिर हम कह सकते हैं पहला पर हेड दूसरा पर भी टेल तीसरा पर भी टेल आ जाएगा, या फिर तीनों पर टेल आ जाएगा, तीनों पर टेल आ जाएगा, क्लियर है। या फिर पहला पर टेल इसको पर हेड इसको पर टेल, या फिर पहला पर टेल इसको पर टेल इसको पर हेड, या पहला पर टेल दोनों पर फिर क्या आ जाए हेड आ जाए। यही आठ घटना होगा दोस्त। अब कहता है कि कम से कम एक चित यानी कि हेड आने की संभावना, यहां पे गौर करना, कम से कम एक, कम से कम एक हेड आने की संभावना, कम से कम एक का मतलब हुआ कि या तो एक वाला भी काउंट हो जाएगा, दो वो आया होगा वो भी काउंट हो जाएगा, तीन गो आया होगा वो भी काउंट होगा, ये तीनों काउंट होगा। नहीं, कम से कम एक हेड, तो कम से कम एक, एक हेड तो इसको में है ही है, इसको में एक हेड कम से कम तो है ही है, दो गो है तब भी कम से कम एक में आ ही गया, इसको में भी कम से कम एक हेड है, इसमें भी कम से कम एक हेड है ही, है ना, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें भी कम से कम एक हेड है, इसमें भी कम से कम एक हेड है, इसमें भी कम से कम एक हेड है ही, यानी टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात आया, जो चाहिए वो कितना आया सात, और टोटल घटना नीचे आठ, है ना, यही होगा इसकी probability सात बटा आठ। तो क्या इस क्वेश्चन को बनाने के लिए लिखने की आवश्यकता था? तो कहोगे नहीं, हम सीधे बनाते। यहां पे ध्यान देना, टोटल घटना कितना होता है आठ, टोटल घटना कितना होता है आठ, और कम से कम एक हेड होने का यानी कटेगा कौन, कटेगा कौन जिसमें तीनों में टेल होगा, तीनों पर टेल होगा, तीनों पर टेल होगा, यही वाला तो कटेगा, यानी एक वो कट जाएगा, बाकी बचा सात गो, सात गो ऐसा होगा जिसको पर कम से कम एक गो पर तो हेड रहेगा ही रहेगा, यानी आपका उत्तर आ जाएगा सात बटा आठ, यानी ए वाला ऑप्शन। इसको बनाने के हमें, इसे करने के हमें कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी करके बनाना तो दिमाग में फिगर बैठ जाएगा, एग्जाम हॉल में मौखिक बनाना। कहता है लूडो पास से वाला क्वेश्चन आ गया भैया, अब अगर पासे की बात करें, ध्यान से समझना यहाँ पे, अगर हम पासे की बात करें तो पासा पर एक दो तीन चार पाँच छः यही अंक अंकित होता है कि नहीं होता है? पासा देखा है या नहीं देखा है? नहीं देखा है तो लाओ भैया दिखा देते हैं। ये पासा होता है, लिड्डो खेलता है ना, लिड्डो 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 है ना, उसको ऊपर छह सतह होता है और छह पर छह अंक लिखा होता है, एक से लेकर छह तक, ठीक है। तो अगर एक पासा को फेंकोगे या तो एक आएगा या दो आएगा या तीन आएगा या चार आएगा या पांच आएगा या छह आएगा, पासा में छह फलक होता है। उसी ढंग से अब यहां पे आपसे पूछूं कि अगर भैया एक पासा को फेंका जाए, एक पासा को फेंका जाए तो कुल संभावना कितना बनेगा, कुल घटना कितना होगा? अगर मैं आपसे ये सवाल कहूं कि कुल घटना कितना होगा तो कहोगे छह। आई बात समझ में? छह का मतलब छह के पावर एक। उसी ढंग से अगर दो पासा को फेंका जाए, दो पासा को फेंका जाए तो एक पासा में छह फलक होता है ना, छह फलक होता है, और दो बार दो पासा फेंक रहा है तो छह के पावर दो यानी कि छत्तीस। उसी प्रकार से तीन पासा को अगर फेंकोगे तो छह के पावर तीन, आगे बढ़ो चार पासा को फेंको तो छह के पावर चार, टोटल घटना होगा। ये क्या होगा? ये टोटल कुल संभावना होगा ये। अब इसके पर आधारित क्वेश्चन को यहां पर देखते हैं पहले, उसके बाद और भी इसमें कंसेप्ट है जो मैंने बताऊंगा आगे क्वेश्चन में, ठीक है। अब यहां पे कहता है एक लूडो के पासे को, एक लूडो के पासे को पासे को लुढ़काया जाता है, उसकी पृष्ठ बिंदुओं की संख्या पांच से कम होने की प्रायिकता क्या है? तो भैया जब एक पासा को फेंकोगे तो या तो एक आएगा या दो आएगा या तीन आएगा या चार आएगा या पांच आएगा या इससे ज्यादा कुछ आएगा नहीं आएगा। आपसे सवाल क्या कहा है? आपसे सवाल कहा है कि पांच से कम, तो पांच से कम ये भी है, ये भी है, ये भी है, ये भी है, है ना, ये तो पांच से कम है नहीं, यानी यही चार संभावना होगा। यानी टोटल चाहिए वो एक दो तीन चार है और टोटल घटना छह है, तो चार बटा छह यानी कि दो बटा तीन आपका प्रश्न का उत्तर होगा, यानी दो बटा तीन यानी कि चौथा ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। आगे बात समझ में। चलिए भैया आगे देखते हैं और इस क्वेश्चन को समझने का प्रयास करते हैं। कहता है दो पासे को एक साथ फेंकने पर संख्याओं का योग आठ। आगे देखो यहां पे कहता है संख्याओं का योग बारह होने की। आगे देखो यहां पे कहता है संख्याओं का योग एक अभाज्य संख्या होने की probability बताओ। तो ऐसे क्वेश्चन जब बनाना होता है तो हम कैसे बनाते हैं यहां पे गौर करिएगा, इसके लिए थोड़ा सा आपको समझना होगा। जब भैया दो पासा फेंकने की बात करें, दो पासा पासा फेंकने की बात करता हो, फेंका जाता हो, तो योग दोनों पासा के अंकों का योग की बात अगर करें तो न्यूनतम योग होगा दो और मैक्सिमम योग अधिकतम योग होगा बारह। ना ही तो दो से कम आ सकता है और ना ही तो बारह से अधिक आ सकता है। कहो कैसे? तो एक कंडीशन ये बन सकता है कि पहले पासा पर भी एक आ जाए, दूसरे पासा पर भी एक आ जाए, यही आपका न्यूनतम अंकों का योग दो हो सकता है। या फिर यह भी हो सकता है कि पहले पासा पर छह, दूसरे पासा पर भी छह आ जाए, है ना, इससे ज्यादा तो अंक होता ही नहीं है, यानी कि मैक्सिमम बारह ही आ सकता है, इससे ज्यादा नहीं। यानी दो से लेकर बारह तक ही अंकों का योग आ सकता है। नहीं, ऐसे बहुत तरह का हो सकता है, यहाँ चार, यहाँ पे पांच, अंकों का योग नौ हो गया, ऐसा बहुत सा हो सकता है, ठीक है। लेकिन प्रश्न यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे भिन्न भिन्न तरह से योग पर आपको क्वेश्चन पूछता है, तो इसको बनाएंगे आप कैसे। तो देखो यहाँ पे आपको एक सारणी हम बनाकर बता देते हैं, ठीक है, कि अगर अंकों का योग यहां पे लिख देते हैं, समझ जाओगे, अंकों का योग दो हो, इसकी संख्या क्या होगा। अंकों का योग दो हो, इसकी संख्या यहां पे लिख देते हैं, तो इसकी संख्या जो होगा ना वो इससे एक कम होगा, ठीक है, यानी कि एक होगा। अंकों का योग दो हो, कितनी बार आएगा, तो एक बार आएगा। ये सारणी को दिमाग में बैठा लेना। अंकों का योग तीन हो, इसकी संख्या भी इससे एक कम यानी कि दो होगा। अंकों का योग भैया चार हो तो इसकी संख्या भी इससे एक कम यानी कि तीन होगा। अंकों का योग पांच आवे कितनी बार होगा, तो कहोगे इससे एक कम यानी कि चार बार होगा। बात को समझना, अंकों का योग छह हो तो इससे एक कम यानी कि पांच बार होगा। अंकों का योग, अंकों का योग सात हो यानी इससे एक कम यानी कि छह बार होगा। यहां तक किन्हीं को दिक्कत है? अंकों का योग आठ, बारह तक जाना है ना, बारह तक, दो से बारह तक जाना है, तो सात तक तो बहुत आराम से निकाल लोगे। क्लियर है कि अंकों का योग दो होगा उससे एक कम, अंकों का योग पांच होगा उससे एक कम, अंकों का योग सात होगा उससे एक कम। सात तक कहीं किन्हीं को कोई दिक्कत नहीं है, सात तक पूछे, अंकों का योग सात तक पूछे तो उससे एक कम। लेकिन जो ही ब्लू कलर से दिखा देते हैं, लेकिन जो ही अंकों का योग आठ आपसे सवाल करे, है ना, तो आठ सौ चौदह होता है ना, यहां पे देखो यहां बता रहे हैं आठ सौ चौदह होता है ना, तो कुछ नहीं करना। अगर सात से ज्यादा योग पूछे यानी बारह तक जाएंगे, आठ पूछे, नौ पूछे, दस पूछे, ग्यारह पूछे, बारह पूछे, तो उस संख्या को चौदह में से घटा कर निकालना, चौदह में से घटाकर आठ, अर्थात यहां पे हो जाएगा चौदह में से घटाओगे, चौदह घटाव आठ करोगे तो कितना हो जाएगा छह। तो अंकों का योग छह हो तो कितना होता है पांच, आया बात। अंकों का योग नौ हो तो चौदह में से नौ गया पांच, पांच से एक कम चार। चलिए भैया अंकों का योग दस हो, दस हो तो चौदह में से दस गया चार, चार से एक कम तीन होगा। अंकों का योग ग्यारह हो तो चौदह में से ग्यारह गया तीन, तीन से एक कम दो होगा। अंकों का योग बारह हो तो बारह, चौदह में से बारह गया दो, दो से एक कम एक होगा। अगर ये सारणी नहीं समझ में आया तो एक बार और देख लेना, हो सकता है आपको समझने में कुछ कठिनाई हो, क्योंकि इसका थ्योरी आपको हम नहीं बताया। थ्योरी बताते थोड़ा सा लंबा हो जाता, थ्योरी बताते तो आपको ज़्यादा समझ में आता और फिगर दिमाग में बैठ जाता। लेकिन अब हम क्वेश्चन को बना सकते हैं। यहां पर देखो हमें क्या चाहिए, टोटल घटना, दो पासा को उठा फेंका है तो टोटल कितना हो जाएगा छत्तीस। क्यों? क्योंकि दो फेंका है तो छह के पावर दो, यानी कि टोटल घटना कितना हो जाएगा छत्तीस। यहां तो कोई दिक्कत तो है नहीं। तीन बार फेंकेगा तो छह के पावर तीन हो जाएगा। अब यहां पे कहता है दो पासा को एक साथ फेंकने पर संख्याओं का योग, अंकों का योग आठ आवे, आठ सात से ज्यादा है ना, तो चौदह में से आठ को घटाओ, चौदह में से आठ को घटाओ कितना आ गया छह, छह से एक कम यानी कि पांच, यानी पांच बटा छत्तीस, यानी कि पहला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन आपको क्लियर कर देगा। अगला क्वेश्चन यहां पर देखो, कहता है दो पास से एक साथ फेंका गया, उस पर अंकों का योग 12 आने की, अंकों का योग 12, टोटल घटना तो सबको याद है 26, क्यों? क्योंकि दो पासा को फेंका है तो छह के पावर दो टोटल घटना होगा, टोटल कितना होगा संभावना 36। चाहिए क्या? तो अंकों का योग 12 चाहिए, तो 12 है, 7 से ज्यादा है तो 14 में से 12 गया, 2 से एक कम यानी कि एक, यानी एक बटा छत्तीस। आई बात समझ में? नहीं आई तो कोई बात नहीं, आगे समझने का प्रयास करिएगा। दो पासा एक साथ फेंके जाने पर दो संख्याओं का योग एक अभाज्य संख्या हो। अभाज्य संख्या जानते हैं ना किसको कहते हैं? तो कहोगे हाँ भैया जानते हैं, यानी योग, योग अभाज्य संख्या हो, यानी दो हो या तीन हो, पांच हो, सात हो या फिर ग्यारह हो, या फिर क्या हो, ग्यारह हो, क्योंकि बारह तक ही योग आ सकता है, एक दो से लेकर बारह तक ही योग आ सकता है। और उसमें कहता है कि योग क्या हो, अभाज्य हो, अभाज्य हो, तो या तो दो होगा, तीन होगा, पांच होगा, सात होगा, ग्यारह, है ना, बारह तो अभाज्य है नहीं। अब ये हमको बताना है, यहाँ पे निकालना है कि अंकों का योग, अंकों का योग दो आने पर की संख्या क्या होगा, तो दो से एक कम यानी कि एक होगा। अंकों का योग तीन आने की संभावना क्या होगा, तो कहेंगे तीन से एक कम यानी कि दो होगा। अंकों का योग पांच आने का पांच से कम चार होगा, सात आने का अंकों का योग तो कहोगे छह होगा, ग्यारह तो चौदह, क्योंकि सात से ज्यादा है तो चौदह में से ग्यारह गया, कितना आ गया तीन, तीन से कम यानी कि दो, यानी यही हमारा क्या होगा दो संख्या होगा। ठीक है, अब हम निकाल देंगे यहाँ पे टोटल संभावना कितना हो गया, तीन सात सौ तेरह और दो पंद्रह, है ना। टोटल घटना कितना हो जाएगा छत्तीस, क्योंकि दो पासा को फेंका गया है तो दो पासा को फेंका, टोटल घटना कितना हो जाएगा छह के पावर दो यानी कि छत्तीस। काटिए इसको, आंसर आपका आ जाएगा। तो कहोगे यहाँ भैया है ना तीन से कट जाएगा, पाँच या पंद्रह, बारह या छत्तीस, यानी पाँच बटा बारह आपका प्रश्न का उत्तर होगा, यानी कि ये वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। तो भैया अगला आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन को देखते हैं। ये वाला ताश वाला क्वेश्चन है। ताश वाला क्वेश्चन में हम ये मान के चलेंगे कि ताश की कौन कौन पत्तियां होती है, सारी जानकारी आपको है, लेकिन फिर भी एक मिनट का समय निकल कर ताश के पत्ती के बारे में भी आपको समझा दूं। तो ध्यान देना, कुल पत्ती ताश में होता है बावन को। यहाँ पे देखो हल्का सा ध्यान दोगे तो क्लियर हो जाएगा, हल्का सा ध्यान दो ना, हम क्लियर कर देंगे, है ना। इसमें चार तरह का पत्ती होता है, याद रखना, इसमें चार तरह का, पहला, दूसरा, तीसरा और ये चौथा, है ना। अगर ताश खेला होगा तब तो ज़्यादा समझ में आया होगा, नहीं खेला होगा तो थोड़ा सा समझने में मुश्किल होगा। अतः एक बार ताश को कहीं पे भी नेट पर सर्च करके देख लेना, कोई पत्ती होता है, कौन कौन होता है जो, है ना। क्वेश्चन तो बहुत आसान होगा, आराम से समझ जाओगे तो बना लोगे। यहाँ पे देखो, पहला पत्ती में फिगर इस ढंग से बना होता है, ध्यान से समझना, हम बता दे रहे हैं आपको, बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है भैया। ये वाला एक फिगर बना हुआ होता है लाल कलर में, इसको हम कहते हैं लाल पान। क्या कहते हैं? लाल पान कहते हैं। और एक डायमंड बना होता है लाल कलर में, डायमंड इस ढंग से ऐसे, है ना, ऐसे, जिसको हम कहते हैं डायमंड भी कहते हैं, या फिर इसको हम ठिकरी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ठिकरी। हम लिख देते हैं देहाती भाषा में ठिकरी, ठिकरी, ठीक है। और ये काला कलर में होता है, इस ढंग से काला कलर में होता है, ऐसे बना हुआ होता है, ऐसे ऐसे और ऐसे बना हुआ होता है, ठीक है भैया। ये काला कलर में होता है, ये काला कलर में बना हुआ होता है। बात को समझना आ जाएगा समझ में, टेंशन मत लेना। इसको हम बोलते हैं चीरी, क्या बोलते हैं? चीरी या चिड़िया भी हम कहते हैं। और एक पान और बना हुआ होता है, पान का पत्ता ऐसे, लेकिन ये काला कलर में बना हुआ होता है। क्या बनता है? ये काला कलर में बना हुआ होता है। जिस कलर में बना हुआ है उसी कलर में आपको हम दिखा रहे हैं, उसी कलर में भैया आपको हम दिखाने का प्रयास कर रहे हैं, ठीक है। तो ये वाला जो हुआ है ना, इसको हुक्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? हुक्म बोलते हैं, हुक्म, ठीक है। अब यहाँ पे देखो तो चार तरह का हुआ, जिसको मैं कलर की बात करें तो लाल में और काला में होता है। लाल में दो तरह का, काला में दो तरह का। बात आ रहा समझ में? इसको लाल पान, इसको ठिकरी, इसको चिरी, इसको क्या कहते हैं? हुक्म। कलर भी समझ में आ गया। टोटल बावन गो, तो प्रत्येक में कितने गो हुआ तो कहोगे तेरह तेरह पत्ती होता है, प्रत्येक में तेरह तेरह पत्ती होता है। देखो यहाँ पे ले लेते हैं, इसमें भी तेरह पत्ती होगा, इसमें भी तेरह पत्ती होगा, इसमें भी तेरह पत्ती होगा और इसमें भी तेरह पत्ती होगा। थोड़ा सा और उधर कर दें क्या? लो भैया थोड़ा सा उधर कर देते हैं, है ना। इसमें भी तेरह, इसमें भी तेरह, इसमें भी तेरह, इसमें भी तेरह। तेरह पत्ती कौन होता है? तो देखो यहाँ पे एक होता है इक्का, एक होता है इक्का, क्या होता है इक्का, जिसको एक कह सकता है, एक, एक से लेकर दस तक, एक से लेकर दस तक, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टोटल दस पत्ती, टोटल दस पत्ती हुआ ना यहाँ पे, है ना। एक जो रहता है उसको इक्का बोलते हैं। दस के बाद ग्यारहवां पत्ती जो होता है ना, फिगर वाला होता है, ग्यारहवां पत्ती, जिसको हम गुलाम कहते हैं, जिसको क्या कहते हैं? गुलाम। गुलाम जो हुआ ना वो ग्यारहवां पत्ती हुआ, ग्यारहवां पत्ती हुआ, ठीक है। ब्रह्मा क्या होता है? बीवी, है ना, बीवी, जिसको क्यून, क्यून कहते हैं, ये ब्रह्मा पत्ती हुआ। और तेरहवा पत्ती कौन होता है? किंग, यानी कि बादशाह, बादशाह, ये आपका तेरहवा पत्ती हुआ। तो टोटल तेरह पत्ती हुआ या नहीं हुआ, कमेंट्स करके थोड़ा सा हमको बताओ, है ना। तो ये पहला में तेरह हो गया, दूसरा में भी तेरह हो जाएगा, तीसरा में भी तेरह हो जाएगा, इसमें भी तेरह, इसमें भी तेरह, इसमें भी तेरह, इसी तरह का सभी में ये वाला होगा। इसमें भी इक्का से लेकर दस तक, फिर गुलाम बीवी बादशाह, इसमें भी एक से लेकर दस तक, फिर तीन गो गुलाम बीवी बादशाह, इसमें भी। अब यहाँ पर देखो ये वाला जो है ना, ये फिगर होता है, इसमें क्या होता है? फिगर होता है, है ना, चित्र बना होता है, ये चित्र वाला हुआ, चित्र वाला हुआ। इसमें फेस भी कह सकते हैं इसको, फेस, है ना, इसमें फेस होता है, यानी गुलाम का फेस बना हुआ होता है, बीवी का फेस बना हुआ होता है, बादशाह का फेस बना होता है, पिक्चर बना हुआ होता है, है ना, पिक्चर बना हुआ होता है। अगर ताश में कहें कि लाल पान में फिगर वाला ताश के गो हुआ, फेस वाला ताश के गो हुआ, तो एक दो तीन गो, इसमें भी तीन गो, इसमें भी तीन गो, इसमें भी तीन गो। अब हम समझाएंगे, ज़्यादा इससे ज़्यादा कंसेप्ट नहीं देंगे। अब यहाँ पे आपको सीधे क्वेश्चन पर कहता है ताश की गड्डी में फेस कार्ड निकालने की संभावना क्या होगा, यानी टोटल संभावना आपसे पूछ रहा है कि फेस कार्ड, फेस कार्ड कि क्या होता है। तो सबसे पहले तो ये जानो कि कुल घटना कितना होगा। तो टोटल पत्ती बावन गो है तो कुल घटना हो गया बावन, यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन फेस कार्ड कैसे निकालोगे? तो फेस कार्ड जिसमें फिगर बना होता है, तो प्रत्येक पत्ती में तीन तीन गो फेस कार्ड होता है, गुलाम बीवी बादशाह। तो तीन गो एकरा में, तीन गो एकरा में, तीन गो एकरा में, तीन गो एकरा में, यानी तीन चौ बारह गो, नहीं तीन तीन गो चारों में मिलेगा। तो क्या गो फेस कार्ड मिलेगा? फिगर वाला, फेस वाला पत्ती, तो कहोगे बारह गो। तो यही पूछ रहा था कि फेस कार्ड की probability बताओ, तो बारह बट्टा बावन, बस हो गया उत्तर। अब इसको हल कर दो, कट जाएगा, तीन चौ बारह और तेरह चौ बावन, यानी तीन बटा तेरह। नहीं समझ में आया तीन बटा तेरह तो कोई बात नहीं, फिर से एक बार देख लेना, है ना। इतना ही बात, इससे ज़्यादा नहीं समझा सकते हैं, टाइम ज़्यादा लग जाएगा, इसीलिए ताश जाकर खेल लो, है ना। तीन पत्तियाँ दो पत्तियाँ सब खेलता है ना, जुआ भी खेलता है ताश से। अब यहाँ पे कहता है बामन ताश के पत्तों का एक गड्डी में से काले रंग का, क्या पूछता है, काले रंग का बादशाह और बेगम। एक बात भैया हमको बता दो, काले रंग की अगर बात किया है तो काले रंग में दो गो होता है, याद रखना। एगो तो इस आकार का होता है, ऐसे होता है कि नहीं, काला से रंगा हुआ, काले रंग में दो गो होता है, है ना। इसको कहते हैं हुक्म, क्या कहते हैं इसको, हुक्म कहते हैं। ध्यान से समझना, इसको क्या कहते हैं, हुक्म कहते हैं। और एक होता है इस प्रकार से बना हुआ फिगर, इस प्रकार से बना हुआ फिगर, ठीक है, ये वाला चीरी, जिसको क्या कहते हो तुम, चीरी कहते हो। हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं ताकि बहुत सा बच्चे ताश नहीं खेला होगा, इसको क्या कहते हैं, चीरी कहते हैं। तो यही कह रहा है यहाँ पे क्वेश्चन में कि काले रंग के बादशाह और बेगम, तो प्रत्येक में बादशाह एकक होता है, बेगम भी एकक होता है, बेगम वही बीवी को कहते हैं। तो यानी कि दो गो निकाले जाते हैं, यानी कि हुक्म में से भी दो गो निकाल लिया गया और इसमें से दो गो निकाल लिया गया, यानी दो और दो चार गो निकाल लिया गया। क्या कहेंगे, चार गो पत्ती निकाल लिया गया। आप ही बताओ कि टोटल पत्ती के गो होता है, बावन गो, तो शेष पत्ती कितना बचा, तो कहोगे भैया बावन माइनस चार यानी अड़तालीस गो बचा। नहीं समझ में आया, टोटल बावन पत्ती है। अब बावन पत्ती में से पहले क्या क्वेश्चन कहा कि काले रंग का बादशाह और बेगम निकाला, ठीक है। तो काले रंग में तो हुक्म भी आ गया, चिड़ी भी आ गया, इसमें से बेगम बादशाह, इसमें से बेगम बादशाह, यानी इसमें से दो गो, इसमें से भी दो गो, यानी दो और दो चार गो निकाल लिया, तो बचा कितना पत्ती शेष, है ना, अड़तालीस पत्ती बचा। तो वही कहता है शेष बचे हुए पत्तों को अच्छी तरह फेंट कर एक पत्ता निकाला जाता है, तो इस पत्ते में हुक्म की पत्ता की प्रायिकता क्या होगा, हुक्म का, किसका, हुक्म का। तो हुक्म टोटल के गो होता है, तेरह गो होता है। हुक्म कुल होता है भैया तेरह गो, और तेरह गो में से दो गो तो तुम निकाल लिया है, तो हुक्म बच रहा है अब के गो, ग्यारह गो। तो चाहिए वो कितना, ग्यारह चाहिए। कहता है हुक्म पत्ता का probability जो चाहिए क्या, हुक्म चाहिए, हुक्म चाहिए। तो भैया टोटल अड़तालीस गो ना बच रहा है, दो दो गो तो पहले ही निकाल के फाड़ दिया, चार गो तो पहले ही निकाल लिया, तो बचा कितना, अड़तालीस।
48 में हुक्म के वो बच रहा है, तो कहोगे 13 गो तो हुक्म होता था, दो गो हम निकाल के फाड़ दिए हैं, तो बच कितना रहा 11। तो हुक्म होने की probability मतलब 11 की probability बताना है। टोटल, टोटल पत्ती बावन में से 4 पहले निकाले था, कितना बच रहा था 48, यानी कि ग्यारह बटा अड़तालीस, टोटल कितना होगा अड़तालीस, अड़तालीस से पच्चीस में बच रहा है, यानी ग्यारह बटा अड़तालीस, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका क्या होगा, सही होगा। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन को कहो क्वेश्चन नंबर 13 कहता है एक व्यक्ति पुरस्कार जीतने की संभावना, पहला का जीतने की संभावना दो बटा पांच, दूसरा का जीतने की संभावना है ना तीन बटा चार है, तो दोनों पुरस्कार जीतने की संभावना क्या होगा? ऐसा होता बस इसको खाली गुना कर देना, उत्तर आ जाएगा और कुछ भी नहीं करना होता है विशेष, है ना। probability का एक क्लास और लेंगे जिसमें पूरा हम डीप पढ़ाने के हम प्रयास करेंगे, है ना, जहां पे कब गुना होता है कब जुटता है, है ना, जहां एंड होता है वहां पे गुना होता है या होता है अथवा होता है वहां पे जुड़ता है, ये सारी बात कब या फिर परमुटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ा होगा तो वहां पर भी सीखा होगा। खैर इतना से ही काम चलाओ अभी। यहाँ पे देखो क्या कहता है क्वेश्चन, कहता है कि एक बक्से में टोटल 100 पेन है, टोटल संभावना पेन का 100, 100 वो में से 8 पेन भैया खराब है, एक पेन को बक्से से निकाला जाता है तो उसको खराब ना होने की प्रवृत्ति है ना। अब आप ही बताओ, आप ही बताओ कि यहाँ पे 100 पेन में से 8 को खराब है तो खराब ना कितना है, यहाँ लिख देते हैं खराब ना कितना है, तो 100 में से 8 या 92 को, इसी की probability आपसे पूछ रहा है। तो जो चाहिए उसको ऊपर और टोटल क्या है 100, उसको कहाँ डालोगे नीचे, काट दो तो तेईस चौ बानवे पच्चीस सौ सौ, यानी तेईस बटा पच्चीस आपका प्रश्न का उत्तर होगा, यानी कि आपका ऑप्शन सी सही होगा। नहीं समझ में आया कोई बात नहीं, आगे यहाँ पर देखो ये वाला क्वेश्चन, यहाँ पे कहता है दोस्त कि 20 गो हरा और 15 गो लाल है, यानी कि कुल यहाँ पे जो है 20 और 15 कितना है 35 गेंद है, 35 गेंद है, ठीक है 35 गेंद है। गेंद एक बर्तन में डाले जाते हैं, एक हरा गेंद चुनने की संभावना बताओ, probability बताओ, एक हरा गेंद तो जो चाहिए उसको ऊपर है ना, टोटल नीचे चाहिए क्या हरा गेंद, हरा है के गो भैया, हरा है के गो, तो कहोगे 20 गो हरा है तो 20 चाहिए, अतः उसको ऊपर टोटल, टोटल कितना हो गया 35, 35 कहाँ जाएगा नीचे, काट दो, चार पच्चे बीस, सात पच्चे पैंतीस, यानी चार बट्टा सात आपका प्रश्न का उत्तर होगा, यानी कि सी ऑप्शन आपका सही होगा। आगे देखिए यहाँ पे ये वाला क्वेश्चन, ठीक है भैया, ये वाला क्वेश्चन कहता है एक बक्से में छह सफेद, दो काला और तीन लाल गेंद है, यानी कि टोटल, टोटल की अगर हम बात करूं तो टोटल है छह और दो आठ और तीन ग्यारह गो, टोटल के गेंद है ग्यारह गेंद है टोटल, है ना, सोलह दो आठ तीन ग्यारह गेंद है। यदि ऐसे रूप से एक गेंद या अचानक रूप से एक गेंद निकाली जाती है तो इस गेंद को सफेद ना होने की probability, यहां देखो सफेद ना होने की probability आपको बताना है, सफेद ना होने की। तो आप ही बताओ कि यहाँ पे छह गो सफेद, दो गो काला, तीन गो लाल है, तो सफेद ना होने का मतलब हो गया कि या तो काला हो जाए या लाल हो जाए, यानी कि तीन अदू पाँच गो होगा, कितना होगा पाँच गो होगा, ये चाहिए उसको ऊपर और टोटल घटना नीचे, बस पाँच बट्टा ग्यारह आपका उत्तर होगा। क्लियर है भाई, आई बात समझ में। एक क्वेश्चन को और यहाँ पे समझने का हम प्रयास करते हैं, ये वाला क्वेश्चन नंबर 17, ठीक है, ये क्वेश्चन कुछ अलग है, नहीं कहता है कि एक बैग में पांच सफेद, सात लाल, आठ काला गेंद है, बैग में से चार गेंद एक एक करके निकालनी है और हर गेंद को वापस उसमें डाल देना है, मैंने एक गेंद निकाला फिर उसमें डाल देना है, तो चारों गेंद सफेद निकले, इसकी क्या probability है, इसकी क्या probability है। तो एक बार बताओ, अगर हम एक बार निकालेंगे तो पांच गो सफेद का probability क्या होगा, तो कहोगे पांच चाहिए ऊपर, सफेद होने की पूछ रहा है, एक बार निकालने की बात कर रहे हैं, एक बार, एक बार, एक बार अगर हम गेंद को निकालते हैं तो सफेद होने की probability क्या होगा, तो कहोगे चाहिए ऊपर, और ये टोटल यानी कि यहां से यहां तक टोटल हो गया कितना, कुल कितना हो गया, कुल कितना हो गया, तो कहोगे सात पाँच बारह आठ बीस, बारह आठ कितना हो जाएगा बीस, है ना, तो पाँच बटा बीस। अगर एक बार निकालते हो तो सफेद होने की probability क्या होगी, तो कहोगे सफेद को ऊपर डालो और कुल को नीचे डालो, यानी एक बटा चार होगा। लेकिन आपका प्रश्न में यह क्रिया, यह क्रिया, यह क्रिया के बार किया गया, चार बार, है ना, एक एक करके के बार चार गेंद निकाल रहे हो, चार बार, तो चार बार इसको कर दो, यानी एक बटा चार गुना एक बटा चार गुना एक बटा चार गुना एक बटा चार कर दो, यानी हो जाएगा एक बटा सोलह से दो सौ छप्पन। बस ये इसका probability होगा। अगर समझ में आया तो बहुत बढ़िया बात है, नहीं आया तभी बढ़िया बात है, लेकिन इतना अगर सीख जाते हो तो रेलवे का क्वेश्चन बन जाएगा। ऐसे probability में और भी है, ठीक है, और भी है जिसको हम कहीं ना कहीं परमुटेशन कॉम्बिनेशन जब मेरे पास रहता है उसके आधार पे क्वेश्चन probability में पूछा जाता है, है ना, जो हल्का सा बहुत आसान होता है वो भी, लेकिन कॉम्बिनेशन जानने के बाद वो आसान होगा, ऐसे आसान नहीं होगा, क्योंकि probability तो बहुत ईजी है, जो चाहिए उसको ऊपर, जो चाहिए उसको ऊपर और कुल को नीचे डाल दो, आपकी संभावना यानी probability निकल जाएगा, बस ये तो आसान है। लेकिन कभी-कभी कॉम्बिनेशन का क्वेश्चन पूछ देता है, है ना, परमुटेशन का क्वेश्चन डालकर पूछ देता है, तो वहां पे डिफिकल्ट हो जाता है probability, ठीक है। लेकिन उसको भी हम आपको बता देंगे, वो भी बहुत आसान है, बताएंगे तो बहुत आसान हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिएगा। हमें दीजिए विदा, मिलते हैं अगले क्लास में, जब तक खुश रहिए, मगन रहिए। Okay, bye bye.